है तो दूसर, आज हम बात करेंगे की आप लोग अपने kेट करेंट के स्टेटमेंट को कैसे निकाल सकते हैं।ट आए दूसरो स्टार्ट करते हैं सबसे परहे दुस्तों आपको SPI Card App को open करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस आता है यहाँ पर आपको एक option मिलेगा view account details का जो कि आपको यहाँ पर front पर ही मिल जाएगा आपको view account details पर टिक कर देना है अब इसके बाद दुस्तों आपको यहाँ पर एक option मिलेगा card statement का आपको simply इसी card statement वाले option पर टिक कर देना है अब दुस्तों यहाँ पर इस तरह का interface आपके सामने आ जाएगा जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे अगर दुस्तों आपको अपने statement को download नहीं करना है सिर्फ आपको देखना है तो यहाँ पर एक option मिलेगा आपको view statement का आप इस पर क्लिक करके सिर्फ अपने statement को view कर सकते हैं यहाँ पर आपको download दुस्तों नहीं होगा लेकिन दोस्तो अगर आप अपने statement को download करना चाहते हैं तो उसके रिए दोस्तो आपको यहाँ पर एक option दिख रहा होगा download का आपको simply इसे download वाले option पर tick कर देना है दोस्तो जैसे हमने यहाँ पर download अबाले icon पर click किया था उसके बाद दोस्तो थोड़ा सा wait करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरह का interface आजाएगा और आपका दोस्तो जो भी statement था वो दोस्तो download हो जाएगा इतना होने के बाद आपको यहाँ पर जो भी app आप यूज़ करते हैं यहाँ पर जो मैंने आपको माध्यम बताया है SBI card statement को download करने का यहाँ पर दोस्तो एक आपको फायदा मिलेगा जैसे कि यहाँ पर आपको कोई भी password आपको डालने की जो नहीं पड़ेगी दोस्तो अगर आपको कोई स्तवाल हो अगर आपको कोई doubt हो और आपको process करते वक्त अगर आपको कोई दिक्कत आती है कोई भी परिसानी होती है तो दोस्तो बेफिकर होके camera box मिल लिख सकते हैं और मैं आपको comment को तो चोड़ दूँँगा थांक्स परस्टन दोस्तो बाई बाई